नमस्कार दोस्तों, AMT Classes पर आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम इसको चलिए detail से देखते हैं। ये है ड, ड़, ढ और ढ, ठीक है। इस पर मैंने शॉर्ट वीडियो बनाई थी जिस पर आप लोगों ने बहुत व्यूज़ दिए हैं और बहुत लोगों ने अपने विचार भी रखे हैं। इसी को थोड़ा detail में मैं इस वीडियो में समझाने वाला हूँ और इसके साथ अभ्यास भी आपको देने वाला हूँ जो रिक्त स्थान के रूप में होगा, ताकि क्लियर हो सके। ये सिर्फ आम लोगों की नहीं, कई टीचर्स की भी गलती है। टीचर्स ने मुझसे कहा कि सर ये जो पढ़ पढ़ शब्द है जिससे शब्द बनता है पढ़ना, ये हमारे आगे आया नहीं है कभी, तभी हम इसमें कंफ्यूज होते हैं। और ये कंफ्यूजन क्यों रहती है? क्योंकि इस चीज़ का अभ्यास नहीं होता है। जैसा कि ये चीज़ें देख रहे हैं, इनके रिक्त स्थान हो गए, मिलान चिन्ह हो गए, इनके शब्दों का अभ्यास हो गया, या इन जैसे वर्णों का कोई अलग से अभ्यास नहीं होता है, इसीलिए बच्चों को इन चीज़ों में कन्फ्यूज़न होती है। तो आज की इस वीडियो में मैंने आपको अभ्यास भी दिया है जो वीडियो के लास्ट में है। चलिए पहले इसके अंतर को समझ लेते हैं और उच्चारण को समझ लेते हैं। जैसे ये ड है तो ड से क्या शब्द बना? ड र डर, डा ल डा डालडा, ड ग र डगर। आप लोगों के लिए घर के लिए काम क्या हो सकता है जिनको नहीं आता है, इसी तरह के और शब्द आप ढूंढ ढूंढ कर लिख सकते हैं और उनका अभ्यास कर सकते हैं इनके उच्चारण को और अच्छे से समझने के लिए। ये ड है और ये ढ है, ये जो है ये हमारे मेन शब्द हैं, ड ढ जो टवर्ग में आता है, और ये जो ड़ और ढ जो है ये हमारा उत्क्षिप्त, उत्क्षिप्त कहें या अतिरिक्त वर्ण कहें वो है। इन दोनों का स्वर बिल्कुल साफ आता है। इन दोनों के स्वर से कई शब्द नहीं बन रहे थे, इसीलिए इन दोनों और वर्णों को अलग से बनाया गया होगा। कुछ लोग इसे नुक्ता चिन्ह भी कहते हैं कि नुक्ता लगाकर इसका अलग से इनको बनाया गया ताकि इसका शुद्ध उच्चारण हो सके। अगर ये बिंदी नहीं बनती तो हम पढ़ना नहीं पढ़ पाते, इसको पढ़ना बोलते, पढ़ना। तो पढ़ना अलग उच्चारण है, पढ़ना अलग उच्चारण है, तो सही उच्चारण पढ़ना है। इसी तरह कई सारे शब्द हम और नहीं बोल पाते अगर ये बिंदी नहीं लगती, ठीक है। अब जैसे ड़ से देखते हैं, यहाँ क्या बना? पढ़ना, पढ़ना। क्या बना? पढ़ना। पढ़ना का मतलब लेटना, गिर पड़ना, गिर जाना होता है ना ऐसे। इसी तरह लड़का, लड़का। एक हमारे साथीगण है, उन्होंने कहा कि मैं इन नुक्ता वर्णों को तो मानता ही नहीं, ये तो उर्दू का लाया हुआ है और उर्दू ने हिंदी को बिगाड़ दिया है। चलिए उनकी बात अगर मैं करता हूँ तो ये मैं नुक्ता नहीं लगाता हूँ और यही रहने देता हूँ, तो इसका उच्चारण क्या होगा? पढ़ना, पढ़ना। क्या ये पढ़ना से आप समझ जाएंगे या पढ़ना, पढ़ना, इससे आप समझेंगे? इसी तरह इसका भी हम एग्जाम्पल ले लेते हैं। जैसे ये बना पढ़ना, पढ़ना, तो पढ़ना सही है या पढ़ना, पढ़ना सही है? मेरे हिसाब से ये सही है या पढ़ना सही है। ये जो बिंदी है इसका उच्चारण सही है मेरे हिसाब से। वो सिर्फ एक व्यक्ति ने कहा था तो उनको क्लियर करते हुए मैंने यहाँ पर कह दिया।
ठीक है, मुझे लगता है कि ये सही उच्चारण है और जिन्होंने इसको लाए होंगे, जिन्होंने इनको जोड़ा होगा, उन्होंने भी कुछ उच्चारण का अंतर देखा होगा, शुद्धि का अंतर देखा होगा, इसीलिए इन चीज़ों को लाए होंगे। तो हमारा ड और ढ़ तो हो गया। अब ढ को देखते हैं। तो ढ से क्या शब्द होता है? ढोलक, ढक्कन और ढोकला, ये सारे क्या हैं? ढ से हैं। और ढ से क्या शब्द बना? पढ़ना, चढ़ना, चढ़ाई। तो ये इस तरह के शब्द बनते हैं ढ से। अब इसमें एक नियम और है कि जो हमारे मेन वर्ड है, जैसे ये ड और ढ है, ये हमेशा शब्द की शुरुआत में आते हैं। जैसे देखिए ड, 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 शब्द इनसे शुरू होता है। अब एक, एक आदमी ने कहा कि सर अगर ये प्रथम वर्ण होता है तो दूसरे और तीसरे पे भी तो हम इसे लिख सकते हैं। बिल्कुल लिख सकते हैं। अगर प्रथम वर्ण होता है तो इसका मतलब ये थोड़ा ना है कि दूसरा या तीसरा या चौथा नहीं हो सकता है। जैसे कि शब्द है लाडला, ठीक है, अब लाडला में ड दूसरा भी तो आया, तो ये ड और र का नियम है, समझ रहे बात? ड र को लेके बात समझाई जा रही है, सिंपल ड को लेके नहीं जा रही है कि ड हमेशा प्रथम वर्ण नहीं होता है। अगर ड कहीं पर भी आ सकता है, प्रथम, द्वितीय, तृतीय, लेकिन ये जो नियम बताया गया है ये ड और र को लेके बताया गया है कि ड का वर्ण हमेशा प्रथम अक्षर पर होगा, जो ड़ है वो कभी प्रथम अक्षर पर नहीं होगा। इसी तरह ढ जो है वो ढ हमेशा प्रथम पर होगा और जो ढ है वो कभी प्रथम पर नहीं होगा। देखिए यहाँ भी ढ जो है वो हमेशा द्वितीय या तृतीय स्थान पर आएगा, लेकिन ढ जो है वो हमारा प्रथम स्थान पर आता है। तो ये कहने का अर्थ था। अब जो लोग लगातार वीडियोस देखते रहते हैं उन्हें क्लियर होता है, जो लोग पढ़ते हैं उन्हें क्लियर होता है, लेकिन जो एकदम से एक रील देख लेते हैं या मेरी कोई वीडियो देख लेते हैं उन लोगों को तो दिक्कत होनी होनी है कि ये बंदा क्या कह रहा है, कहाँ से कौन सी चीज़ उठाकर बता रहा है। ठीक है, तो हम detail में हिंदी पढ़ाते हैं, detail में चीज़ों को कराते हैं। चलिए ये तो यहाँ तक हो गया ड, ड़, ढ, ढ के बीच में अंतर और इसके कुछ उदाहरण। अब हम वीडियो के इस पार्ट में इनके रिक्त स्थान पढ़ के देखते हैं कि कैसे इसके अंतर को हम समझ सकते हैं और इन्हें वाक्यों में कैसे प्रयोग कर सकते हैं। मुझे आशा है ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी। अगर हेल्पफुल हो तो यूट्यूब पर वीडियो देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और अगर फेसबुक पेज पर वीडियो देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लीजिएगा।
चलिए अब जैसे यहाँ पहला उदाहरण देखते हैं, अंधेरे से मुझे डैश लगता है। क्या लगता है? डर डर या रड़ रड़। अब पहला र कभी पहला वर्ण नहीं होता है, तो ये वैसे ही गलत है। तो क्या शब्द आएगा? डर। अंधेरे से मुझे डर लगता है। इसी तरह दूसरा देखते हैं, मैं प्रतिदिन किताब डैश हूँ। क्या हूँ? पढ़ता, पढ़ता या पढ़ता पढ़ता। तो क्या सही है इसमें? पढ़ता, पढ़ता नहीं। तो क्या बनेगा? पढ़ता, पढ़ता। इसी तरह राधा को मंदिर जाना डैश है। राधा को मंदिर जाना पढ़ता, पढ़ता या पढ़ता पढ़ता है। क्या आएगा? पढ़ता या पढ़ता। यहाँ देखिए, यहाँ ड है, बिंदी नहीं है, यहाँ ड है, पढ़ता। तो यहाँ क्या आएगा? पढ़ता।
राधा को मंदिर जाना पड़ता है। अगला है रोहित मेरे पीछे डैश गया। रोहित मेरे पीछे क्या हो गया? पढ़ पढ़। रोहित मेरे पीछे पढ़ गया? नहीं। पढ़ पढ़ गया? नहीं। पढ़ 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 गया? हाँ ये सही है, पढ़। तो क्या आएगा? पढ़ पढ़। इसी तरह लड़ाई के बीच में नहीं डैश चाहिए। लड़ाई के बीच में क्या नहीं होना चाहिए? पढ़ना। क्या पढ़ना नहीं चाहिए या पढ़ना नहीं चाहिए? तो क्या होना चाहिए? पढ़ना। लड़ाई के बीच में नहीं पढ़ना चाहिए। अगला है नीता डैश लाई है। नीता क्या लाई है? डा ल डा, डाल डा। और ये क्या बना? ड़ा ल डा, राल डा। तो राल डा तो गलत होगा, ये कभी पहला वर्ण होगा ही नहीं। तो सही शब्द क्या है? डालडा। राहुल घर से किताब डैश आना। राहुल घर से किताब क्या आना? पढ़कर आना। क्या? पढ़कर या पढ़कर? तो राहुल घर से किताब पढ़कर आना, ठीक है। क्या आना? पढ़कर आना, प ड़ नहीं, ठीक है, पढ़कर। ये ड़ और ढ की बहुत गलतियां होती हैं। चोर को डैश लाओ। चोर को कैसे करके लाओ? पकड़ कर, पकड़ कर लाओ या पकड़ कर? पकड़ कर, पकड़ कर। तो कैसे करके लाना है चोर को? पकड़ कर, ठीक है। तो पूरा वाक्य बन गया, चोर को पकड़ कर लाओ। मुझे आशा है आगे ड ड़ ढ और ढ में आपको दिक्कत नहीं आएगी।
मुझे आशा है इस वीडियो के अंतर्गत चारों चीज़ें आपको क्लियर हो गई होगी। इसी तरह का अगर और कोई टॉपिक है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। हो सकता है आपकी राय मुझसे अलग हो या आपके पास इसकी कोई विस्तृत जानकारी हो, उसे, उसे आप कमेंट सेक्शन में भी लिख सकते हैं। इससे बाकी लोगों को भी समझने में मदद होगी और कोई नया ज्ञान मिलता है तो उसको आगे की वीडियो में भी मैं सम्मिलित करूँगा ताकि और लोगों को भी ये चीज़ें पता चले। अपना प्यार बनाए रखने के लिए, हमारी वीडियोस देखने के लिए, हमारी वीडियोस को शेयर करने के लिए, साथ ही उनसे सीखने के लिए, अभ्यास करने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। सीखते रहें, आगे बढ़ते रहें।
AMT classes पर नौ प्लस अलग अलग सीरीज़ है जो आपको हमारी प्लेलिस्ट में मिल जाएगी लाइन वाइज। अगर आप प्लेलिस्ट में जाते हैं तो Maatrao main antar, कहानी, मिशन बुनियाद 2023, 2022, उसके बाद गाइडेंस वीडियो और Maatrao main antar की अलग अलग वीडियोस, उसके बाद लाइन वाइज आपको सारी वीडियोस मिल जाएगी हमारी प्लेलिस्ट में जाके। आसान और कठिन दोनों मात्रा।
शुरू से अंग्रेजी और गणित सीखने के लिए आसान है विद आदित्य चैनल से भी जुड़ सकते हैं।